बांगिश्वर जिला पंचाद में बीते 74 दिन उसे चल रहा आंदुलन जिला पंचाद अज्यक्स और जिलाधिकारी से वारता के उपरान समाप्त हो गया है धरने में बैटे सदस्यों ने बताए कि बजट के समान वित्रन पर सहमती बनी है शुकुरुबार को जिला पंचाद की उपाजख्ष नविन परिहार ने तैस समय पर आमरन अंचन शुरू कर दिया था लेकिन जिला पंचाद अज्यक्स बसंति देव जिलाधिकारी विनीत गुमार गतिरोत समाप्त करने की दिशा में बनतरन कर रहे थे आमरान अंशन सुनो करने के कुछ घंटे बाद ही आमरान अंशन वो 74 दिनों से चला आ रहा धरना समाप्त हो गया जिला दिकारी वो जिला पंजात अजक्स ने अंशन में बैठे नविन परिहार को जूस पिला कर उनका अंशन समाप्त कराया आंदोलन समाप्त होने के बाद माना जा सकता है कि शनिवार को आईजिद होने वाली बैटक सुहार्दपूर्ण वातावरण में होगी ताकि जिले के विकास के लिए आए बजट का सही वितरन हो सके समाप्त नहीं होगा तब तक बजट का आउंटन नहीं किया जाएगा लेकिन उसके अप्रांत फिर जो हम लोगे गतिरोद में बैठे हुए थे आज माननी एदिक्स मोहदया जिलादीकारी मोहदय की मज़िस्ता से आज आनुलन समाप्त हो चुका है और जिसमें हमें बजट का आउंटन के लिए हम यहां पर बैठे हुए थे तो आज माननी एदिक्सी मोहदय दौरा हम सभी को अउगुत करा दिये गया है कि जो बजट का आउंटन हो सामानी रुख से सभी चेतर में बराबर बाढ़ कि जाएगा तो कल की बैठेक में सभी सभी सदेशी प्रदिवाग क आगे की कारियोजनाओ के जिले के विकास की कारियोजनाओ पर चर्चा करांगे और सामानी वजवत्र के संसंक्ति हम शेतर कारण करेंगे आंदोलन कम से कम 14-15 दिन हो चुके हैं ठीक है परवार का आपसी जगड़ा था तो आठ बारता हुई तो सब आपस में सम्झाता हुआ कि आपस में मिलके काम करेंगे और जिले का बिकाई कहीं पर भी कोई ब्योधानी होगा और जिले का बिकाई मिलकर करेंगे कल सदन की बैठक होगी हाँ कल सभी मानी से दिशे कर बैठक मा पर बैठक मांनी से दिशे करने के और बैठक में कर रहें इऊ में से जिला पंचायत में गती रोध चल रहा था और पिचेतर दिन से दढ़ने पर भी बैठे वेते तो आज दोनों पक्षों के बीच में आपसी सहमती से यह निड्ने लिया गया कि इससे सभी का नुकसान हो रहा है और हमारे जो जिले का विकास होना चाहिए वो नहीं हो पा इस प्रकार से की जाएगी कल बैठक होगी है हाँ कल अभी तक जो मेरे पास सूचना है उसके इसाब से इनकी कल बैठक होगी CCN News के लिए सुरेश पांडे की रिपोर्ट